गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हम स्लॉक्स स्टार्ट करने वाले हैं, न्याय निगमन जिसे हिंदी में कहते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है ये आप सभी के लिए, तो जल्दी से जुड़ जाइए और सेशन को लाइक एंड शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, और वे आप सभी जानते हैं वे है आपकी अपनी Unacademy. ठीक है, चलिए देखिए भैया, लगभग मेरे बारे में सभी स्टूडेंट जानते हैं, फिर भी मैं आपको बता दूं कि कोई डेली हमारी क्लास में डेली थाउजेंड स्टूडेंट्स का व्यू आ रहा है। ये सब आप, ये इसका क्रेडिट आप सभी को जाता है। आप सभी लाइक एंड शेयर करते हैं, अपने अपने ग्रुप में इसको भेजते हैं। ठीक है भैया, तो मैं बता देता हूँ जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम हमारे साथ जुड़े हैं, मैं Pankaj Agarwal आपका रीजनिंग गुरु, लास्ट नाइन ईयर से पढ़ा रहा हूँ, फॉर्मर फैकल्टी हूँ महिंद्रा कैरियर पावर पैरामाउंट की, प्रेजेंटली मैं आपकी Unacademy से जुड़ा हुआ हूँ। ठीक है भैया, देखिए ये मेरा Telegram Channel का लिंक है, ये मेरी स्पेशल क्लास का लिंक है। यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा तो उसको जरूर ज्वाइन करें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए भैया, जो अभी तक सोच रहे हैं कि प्लस या आइकॉनिक में Subscription लें या ना लें, जल्दी से प्लस या आइकॉनिक में Subscription लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली मेरी आपको क्लासेस प्लस या आइकॉनिक के साथ मिलेंगी। ठीक है, कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ बहुत जल्द, उसमें बेनिफिट क्या आएगा, डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी, लाइव टेस्ट मिलेगा, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा और स्ट्रक्स कोर्स रहेगा। ठीक है, चलिए ठीक है, यदि आप हमारे साथ प्लस में जुड़ते हैं तो प्लस में हमारी फीस है वन ईयर की forty nine thousand five hundred, one year के लिए, टू ईयर के लिए seventy two thousand, three year के लिए नाइन्टी थाउजेंड। यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपको अप्लाई करना होगा P A zero one, after discount fees हो जाएगी forty four thousand five fifty, two year के लिए sixty four thousand eight hundred, three year के लिए एट्टी वन थाउजेंड। बट आपको ध्यान रखना होगा कि आपको अप्लाई करना है पी ए जीरो वन। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए आइकॉनिक में जुड़ने का बेनिफिट क्या है, पर्सनल कोच मिलेगा, डेली मेंस की प्रैक्टिस रहेगी, स्टडी प्लान रहेगा, पर्सनलाइज फीडबैक रहेगा। यहाँ पर आपकी वन ईयर की फीस है sixty nine thousand five hundred, two year के लिए वन लाख सेवन थाउजेंड और थ्री ईयर के लिए वन लाख फोर्टी वन थाउजेंड। यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो आपको P A zero one apply करना होगा, आफ्टर डिस्काउंट फीस जाएगी sixty two thousand five fifty, two year के लिए नाइन्टी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड और थ्री ईयर के लिए one lakh twenty six thousand nine hundred. But discount कैसे मिलेगा, आप सभी को पता है कि पी ए जीरो वन ऐसा कोड है, यदि आपको Unacademy में कहीं भी कोड रेफर करना है तो आप पी ए जीरो में करेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Unacademy ने ऑप्शनल कोर्सेज की भी प्रिपरेशन स्टार्ट करा दी है। ठीक है, तो आप ऑप्शनल कोर्सेज का भी Subscription ले सकते हैं, उसमें वन ईयर की फीस है twenty seven thousand five hundred, two year की फीस फोर्टी थाउजेंड और थ्री की फीस फिफ्टी थाउजेंड। बट आपको ध्यान रखना है कि डिस्काउंट आपको कब मिलेगा, जो आपको ये फीस दिख रही है जो मैं सर्कल कर रहा हूँ, जब आप अप्लाई करेंगे पी ए जीरो वन। ठीक है, देखिए जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हैं जल्दी से हमारा सेशन लाइक एंड शेयर करते रहिए। ऐसा मत सोचिएगा कि प्रीमियर चल रहा है सर साथ में नहीं है तो थोड़ी चीटिंग कर लें। देखिए आपको पता है कि डेली हमारी class four to five Unacademy learning app पर रहती है। यदि किसी दिन कोई टेक्निकल इशू होता है या कोई और प्रॉब्लम होती है तो मैं ग्रुप में मैसेज कर देता हूँ कि आज Unacademy लर्निंग ऐप पर क्लास नहीं रहेगी, तो जल्दी से आप सभी Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए।
ठीक है, देखिए न्यू ईयर रिजोल्यूशन सभी का होता है। कोई कहता है कि मैं जिम ज्वाइन करूंगा, कोई कहता है कि मैं अपना वेट लॉस करूंगा, कोई कहता है कि मैं गेन करूंगा। लेकिन आप स्टूडेंट, आपका रिजोल्यूशन क्या होना चाहिए न्यू ईयर का, कि आपका जो टारगेट है 2021, 2022 या 2023, इसको आपको अचीव करना है। और अचीव कैसे करना है, हमारे टॉप एजुकेटर के साथ में, जिन्होंने फोर्थ ऑफ जून से बैच स्टार्ट कर चुके हैं सिक्स मंथ्स के लिए, वन ईयर के लिए एंड टू ईयर के लिए। इन बैचेस का बेनिफिट क्या रहेगा भैया, आपको आपको इनमें एनरोल करने के लिए पी में अप्लाई करना पड़ेगा। साथ ही आपका बेनिफिट क्या रहेगा कि आप यदि इस बैच में जुड़ते हैं तो आपका वन ईयर टू ईयर का टारगेट रहेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। देखिए UPSC CSE option plus combo आ चुका है। UPSC CSE जीएस प्लस में क्या रहेगा, इसमें जीएस का भी रहेगा और ऑप्शन पेपर्स भी रहेंगे। ठीक है, तो यदि आप देख रहे हैं लाइव क्लासेस के फीचर्स रहेंगे प्लस के, यदि आप आइकॉनिक के साथ जुड़ते हैं तो आइकॉनिक प्लस प्लस भी आपको मिल सकता है। ठीक है, बट आफ्टर डिस्काउंट ये फीस कितनी होने वाली है जल्दी से देख लीजिए, eighty eight thousand seven fifty. But आप कोड अप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा ये ये जो प्लस प्लस आइकॉनिक है one lakh thirty one thousand और one lakh sixty seven thousand, इसमें भी टेन परसेंट एडिशन ऑफ मिलेगा यदि आप अप्लाई करेंगे PA01। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते। देखिए जैसे कि आपको पता है कि Unacademy का आइकॉनिक Subscription सबसे बेस्ट है। बेस्ट क्यों है, पर्सनल कोच रहता है, डेली मेंस की टेस्ट सीरीज का एवोल्यूशन रहेगा, स्टडी प्लान रहेगा और बूस्टर सेशंस रहेंगे, वर्कशॉप रहेगी, डेली आंसर राइटिंग कोर्स रहेगा और डेली कंटेंट आपका जो रहेगा वो आपको एक्सेलरेट करेगा। ये मेरी Unacademy Learning A पर जो क्लास रहती है उसकी डिटेल है। डेली हम फोर टू फाइव क्लास लेते हैं, जैसे कि आपको यहाँ समय दिख रहा होगा। अभी इसमें हमने डीआई स्टार्ट कर दिया, पार्ट तीन कंप्लीट होगा, इसमें नेक्स्ट पार्ट हमारा पार्ट फोर रहने वाला है। ठीक है, तो जो स्टूडेंट डीआई से डरते हैं बिल्कुल ना डरे, डीआई बिल्कुल मैं बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, ऐसा कोई भी मतलब डीआई का पॉइंट नहीं होगा जो आपको समझ में ना आए। ठीक है, और देखिए जिन्होंने अभी तक हमारा Unacademy का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं करा है वो जल्दी से ज्वाइन करें। मैं हर क्लास में इसलिए कहता हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि सर आपकी क्लास सर्च ही नहीं होती है यूट्यूब पर, या आपकी क्लास सर्च नहीं होती है ऐप पर। कभी कभी क्या होता है, इतने एजुकेटेड्स हैं कि कभी कभी सर्वर डाउन की वजह से आपको डायरेक्ट क्लास नहीं मिल सकती। लेकिन यदि आप हमारा ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो उसका बेनिफिट क्या रहेगा भैया कि आपको हर क्लास की इंफॉर्मेशन मिलेगी, पीडीएफ मिलेंगे। ठीक है, चलिए देखिए ये तो रहा हमारा जो बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं डेली देता हूँ। अब बात करते हैं हमारे टॉपिक की। आज का टॉपिक है स्लॉक्स न्याय निगमन। ठीक है, इसमें आज हम पार्ट वन पढ़ने वाले हैं। भैया बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर होने वाला है। ठीक है, जिसको कभी भी इसमें डाउट लगता हो या जिसको लगता हो कि सर पॉसिबिलिटी केस क्या होती है, सम और कुछ में क्या रहेगा, कुछ और सम में क्या रहेगा, इसका मैं इस मेथड से आपको पूरा चैप्टर हमारा फोर पार्ट में रहेगा, वन टू थ्री फोर। आज का क्लास भी केवल आपका बेसिक रहेगा, तो आज की क्लास मिस मत कीजिएगा। यदि जो स्टूडेंट लेट आए हैं उस क्लास को, मतलब जो स्टूडेंट बाद में जुड़े हैं उस क्लास को स्टार्टिंग से जरूर देखिएगा एक बार। ठीक है, और इसको फॉरवर्ड जरूर करिएगा ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट तक ये मेथड पहुंचे। तो देखिए बहुत सारे मेथड्स होते हैं स्लॉक्स को सॉल्व करने के। ठीक है, कोई परसेंटेज से बताता है, कोई ए ई आई you method से बताता है। ठीक है, बट जो मैं मेथड बताने वाला हूँ बेस्ट रहेगा, उससे कभी आपका स्लॉक्स का क्वेश्चन ही गलत नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं।
देखिए, जब भी हम बात करेंगे सिलॉक्स की तो उसमें हमारे फोर टाइप रहते हैं। फोर टाइप भैया कौन कौन से रहते हैं? एक तो रहता है कुछ पर आधारित क्वेश्चन, जिसमें आपके जो स्टेटमेंट होते हैं वो सम पर आएंगे। जैसे कि उसने बोला सम ए इज बी, थोड़ा चलिए डायग्राम थोड़ा बड़ा बना लेते हैं, थोड़ा इजी रहेगा समझने के लिए। उसने बोला कुछ ए बी है, ठीक है। एक तो रहता है आपका सम वाला केस, इसका मतलब ये वाला जो मैंने डॉटेड पार्ट कराया ये किसको रिप्रेजेंट करेगा भैया? कुछ ए बी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। आगे उसने आपने देखा कुछ इसमें क्या रहेगा, जब भी क्वेश्चन आता है ना तो उसमें कुछ वाला भी स्टेटमेंट होगा, सभी वाला भी होगा, कोई नहीं वाला भी होगा और संभावना वाला भी होगा, सब ये कंक्लूजन में रहेगा, ठीक है। लेकिन उसने बोला दूसरा आप देख रहे होंगे सभी ए बी है, इसका मतलब इसका डायग्राम क्या बनेगा, सभी ए बी है, इसका मतलब ये जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो क्या कर रहा है, सभी ए बी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए उसने बोला कोई नहीं पर आधारित, उसने बोला कोई ए बी नहीं है। जब भी हम बात करेंगे कोई ए बी नहीं है तो आप दोनों को अलग अलग बना देंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा कि आप इस तरह से लिख के इसे क्रॉस कर दीजिए, ये नेगेटिव स्टेटमेंट हो गया। अब देखिए जो मैंने फोर्थ वन पॉइंट लिखा है संभावना पर आधारित, ये आपकी पॉसिबिलिटी में आएगा। जैसे कि वो आपसे कह दे कि कुछ ए के बी होने की संभावना है, कुछ बी के सी होने की संभावना है, तो ये हमारे मेनली चार टाइप के क्वेश्चन, टाइप चार टाइप का स्लॉक्स रहता है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। कोशिश मेरी ये रहेगी कि डेली हम लिमिटेड क्वेश्चन करें ताकि आपको सभी समझ में, आप उसका रिवीजन करिए घर पर और नेक्स्ट क्लास में फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आज हम पहले टाइप वन देखते हैं क्या कहना चाह रहा है वो हमसे। देखिए टाइप वन में उसने क्या बोला, सभी ए बी हैं। देखिए मैं इसका यदि ग्राफ बनाता हूं तो भैया क्या बनेगा, सभी ए बी हैं। देखिए जो भी स्टूडेंट हमारी क्लास में जुड़े हैं वो जल्दी से हमारे साथ जुड़े ताकि आपको आगे भी हमारी क्लास की इंफॉर्मेशन मिलती रहे जो मैं पढ़ा रहा हूँ समझ में आगे। उसने बोला सभी बी सी हैं, तो ये इसका ग्राफ बनेगा, सभी ए बी हैं और सभी बी सी हैं। अब देखिए मैंने इसके कंक्लूजन लिखे हुए हैं, मैक्सिमम एट कंक्लूजन है। अब देखते हैं कि इनमें से कौन कौन से सही होंगे, कौन से गलत होंगे, ठीक है। बड़े ध्यान से देखिएगा क्योंकि टाइप वन और टाइप टू ही लगभग सिलॉक्स के हर क्वेश्चन में आते हैं। हो सकता है कि कहीं पर आपको सम वाला कोई नहीं वाला मिल जाए या सम नॉट वाला मिल जाए, लेकिन यदि आपने सभी और कुछ वाला स्टेटमेंट को प्रूव करना और उसके कंक्लूजन को समझ लिया तो आपका कभी गलत नहीं होगा, ठीक है। चलिए देखिए बड़े ही आसान इजी मेथड से बताने जा रहा हूं, कभी गलत नहीं होगा। और वेन डायग्राम वाला मेथड जो रहेगा सबसे बेस्ट रहेगा। रीजन क्या है, वेन डायग्राम मेथड में आपको 150 नहीं लिखना होता है, उसमें क्या गलत होने के भी चांसेस रहते हैं, ठीक है। कुछ ये कहते हैं कि सर वेन डायग्राम से समझ में नहीं आता है, अगर जो जिस मेथड से मैं समझा रहा हूँ यदि उस मेथड से समझेंगे तो वेन डायग्राम कभी गलत नहीं हो सकता। चलिए देखते हैं, ये हमारे दोनों स्टेटमेंट हो गए। अब इसके आधार पर उसने पहला निष्कर्ष क्या दिया, कुछ भी ए है। अब देखिए हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी आपका इस प्रकार से डायग्राम बनना हो, मैं अलग से बना के दिखा देता हूं, ए और बी की बात कर रहा है। अब उसने बोला कुछ भी ए है, यदि आप भैया कभी भी इस वाले डायग्राम में आउटसाइड से इनसाइड आओगे तो हमेशा आपका कुछ अप्लाई होगा। अब समझते हैं कुछ कैसे अप्लाई होगा। जैसे कि ये ए का पार्ट है, अगर बी इसका बड़ा पार्ट है तो बी का कुछ भाग तो ए पर आएगा।
आएगा कि नहीं आएगा बताओ? आएगा ना? तो इसका मतलब कुछ भी ए है, इस वाले कंक्लूजन में क्या होगा? हमेशा सत्य होगा। जब भी आपका इस टाइप इस टाइप से डायग्राम बनना हो ए बी सी वाला या ए बी सी या A B C D E वाला, तो यदि उसमें आउटसाइड से इनसाइड आते हैं, ये कहलाती है हमारी आउटसाइड, ये हम आउटसाइड से चल रहे हैं, और ये हमारा यदि हम अंदर से बाहर आ रहे हैं तो ये कहलाएगी आपकी इनसाइड। ठीक है भैया, यदि हम आउटसाइड से इनसाइड आ रहे हैं तो आपका कुछ वाला हमेशा सत्य होगा, इस बात को लिख लीजिए। और आज जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ बैठे हुए हैं भैया, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट हमारे साथ बैठे हुए हैं वो इसको जरूर ध्यान रखें कि नोटबुक और पेन साथ में लेके बैठना, अदरवाइज चैप्टर समझ में नहीं आएगा। ठीक है, अब दूसरा देखते हैं क्या कर रहा है, कुछ सी बी है। अब देखिए सेम केस रहा, यदि सी से बी की तरफ आते हैं तो हमने क्या देखा, बी और सी आ गया, तो इसमें बी और सी का अलग से ग्राफ बनाकर चेक कर सकते हैं। अब देखिए सी का कुछ पार्ट तो बी पर होगा, इसका मतलब क्या रहेगा भैया, बिल्कुल सत्य रहेगा दूसरा वाला। अब तीसरा वाला कंक्लूजन क्या कह रहा है, कुछ सी ए है। अब देखिए सी का ए से रिलेशन है, तो मैंने बना लिया ये ए, अब उसमें बी का कोई जिक्र नहीं है तो हमने बी को एलिमिनेट कर दिया, सी बना दिया, तो, तो डायग्राम तो वही है। अब देखिए सी का कुछ पार्ट ए पर होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा, तो इसका मतलब सी वाला भी क्या होगा भैया हमारा, थर्ड वाला भी सत्य होगा। अब उसने बोला कुछ ए बी है। अब देखिए इस केस में आपको ध्यान ये रखना होगा कि इन साइड से वो आउटसाइड जाते हैं तो हमारा कुछ और, जब इन साइड से आउटसाइड जाएंगे तो हमारा कुछ तथा सभी दोनों अप्लाई होते हैं, और आउटसाइड से इनसाइड आते हैं तो केवल कुछ अप्लाई होता है। ठीक है, तो उसने बोला कुछ ए बी है, बिल्कुल है। अब देखिए ये वाला डायग्राम बना हमारा, तो इसका मतलब कुछ ए का पार्ट बी पर है, बिल्कुल है, ये वाला ठीक है। उसी तरह से उसने बोला कुछ बी सी है। अब देखिए ये वाला डायग्राम बनाया था बी सी वाला, यदि हमारे सभी बी सी है तो कुछ बी बी सी होंगे, ये वाला भी बात ठीक है। अब वो कह रहा है कि सभी बी ए हैं। अब देखिए कुछ सेकंड वाला कंक्लूजन ध्यान से देखिएगा, सभी बी ए हैं, सभी बी ए हैं, इसका मतलब भैया इसके लिए डायग्राम ये होना चाहिए, तभी तो सभी ये संभव होगा, लेकिन डायग्राम क्या हमारा ये है, इसका मतलब कुछ भी ए हो सकते हैं लेकिन सभी भी ए नहीं हो सकते, तो क्वेश्चन नंबर मतलब कंक्लूजन नंबर सिक्स क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। फिर सेम उसने बोला कि सभी सी बी है। अब देखिए सी बी वाला डायग्राम कहाँ गया, ये रहा हमारा, कुछ सी बी हो सकते हैं लेकिन सभी सी बी नहीं हो सकते, इसका मतलब ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। आगे उसने बोला कि कुछ सी ए है, हमने इसके लिए डायग्राम बनाया था ये वाला लास्ट वाला, देखिए कुछ ए सी हो सकते हैं लेकिन कुछ सभी ए सी हो सकते हैं लेकिन सभी सी ए नहीं हो सकते, क्योंकि जब हम आउटसाइड से इनसाइड आते हैं तो केवल कुछ वाला केस अप्लाई होता है। तो इसका मतलब यदि ये वाला डायग्राम आपके सामने बनता है तो इसकी मैक्सिमम पॉसिबल मतलब मैक्सिमम कंक्लूजन इसके बनेंगे सही होने के और गलत होने के। हो सकता है कि एक दो कोई और कंक्लूजन बन जाए, लेकिन मैंने कोशिश ये करी है कि मैं एक ही टाइप में उसके सभी आपको टाइप बता पाऊं कि इसके मैक्सिमम कितने बन सकते हैं।
ठीक है भैया, सभी की समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से डिटेल कर देता हूँ पूरे डायग्राम को जल्दी से बनाकर, वैसे तो लगभग सभी की समझ में आ गया होगा। उसने बोला क्या था स्टेटमेंट, सभी ए क्या है, बी है, तो इस तरह से आ जाएगा सभी ए बी हैं। फिर उसने बोला सभी बी सी हैं। तो सबसे पहले तो आपको डायग्राम बनाना आ गया। डायग्राम में कुछ नहीं करना, बहुत ईजी होता है डायग्राम बनाना। आपको डराया जाता है कि वेन डायग्राम से पढ़ोगे तो एग्जाम में गलत हो जाएगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा। यदि जिस कॉन्सेप्ट से मैं पढ़ा रहा हूं उससे कभी गलत नहीं होगा, ठीक है। हो सकता है कि दूसरे जो और मेथड है, ए आई ओ वाला है, फिफ्टी हंड्रेड वाला, उनसे गलत होने के चांसेस रहे, लेकिन वेन डायग्राम मेथड से कभी गलत नहीं होता। रीजन क्या है इसका, बड़ा सिंपल रीजन है। जो आपको डायग्राम में दिखना है बस उसे प्रूव करना है, अगर वो सही है तो सही है, गलत है तो गलत है। जैसे अब इसमें आपको दिख रहा है क्या करा, कुछ भी ए है बिल्कुल सही होगा, क्योंकि आउटसाइड से इनसाइड आएंगे तो बी का कुछ पार्ट ए पर आएगा तो पहला वाला सत्य हो जाएगा। दूसरा वाला कुछ सी बी, अब देखिए फिर से आउटसाइड से इनसाइड आ रहा है तो इसका मतलब दूसरा वाला भी सत्य हो जाएगा। तीसरा वाला कुछ सी है, अब देखिए सी से एक ही बात कर रहा है, यदि आउटसाइड से इनसाइड आ रहा है तो तीसरा वाला भी सत्य हो जाएगा। फिर उसने बोला कुछ ए भी यदि इनसे आउट जाते हैं, ये हो गया हमारा आउटसाइड, यदि इनसे आउटसाइड जाते हैं तो इसमें सम और ऑल दोनों अप्लाई होता है, इसका मतलब ये भी सत्य होगा। आगे उसने बोला कुछ भी सी है, ये भी बात ठीक है। फिर उसने बोला सभी भी हैं, लेकिन ये गलत हो जाएगा। रीजन क्या है, सभी भी होने के लिए डायग्राम ये होना चाहिए, जबकि हमारा डायग्राम है क्या, जबकि जो हमारा डायग्राम है वो इस तरह से बना हुआ है। इसका मतलब क्या होगा भैया, इसका मतलब क्या कह रहा है, छठी वाली बात वो हमसे गलत कह रहा है, ये नहीं हो सकता, झूठ बोल रहे हो सर आप। इसी तरह से सातवां वाला सभी सी बी है, इसके लिए डायग्राम ये बनना चाहिए सी बी का, लेकिन डायग्राम है क्या हमारा, बी सी है, इसका मतलब सेवन वाला भी गलत कह रहा है। अब देखते हैं एट वाला, सभी सी ए हैं, सभी सी ए हैं, इसके लिए डायग्राम होना चाहिए ये भैया, लेकिन डायग्राम हमारा है क्या, ये है, तो इसका मतलब एट वाला भी गलत है। तो इसका मतलब ये इसके मैक्सिमम कंक्लूजन बनेंगे। तो लगभग टाइप वन सभी की समझ में आ गया होगा। यदि ए वाला रिलेशन रहेगा तो किस तरह से बनाएंगे, ठीक है। अब देखिए मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं डेली एक एक दो दो टाइप कराऊं और आपको उसको पूरा कंक्लूजन कंप्लीट करते हुए ले जाऊं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए टाइप बी, उसने बोला कुछ ए बी है और कुछ बी सी है, ठीक है। चलिए इसके लिए देख लेते हैं क्या बन सकता है डायग्राम। इसके लिए क्या बनेगा, कुछ ए बी है तो ए का कुछ पार्ट बी पर आएगा और कुछ बी सी है तो बी का कुछ पार्ट कहाँ आएगा, सी पर आएगा। ये इसका सिंपल डायग्राम बनेगा। देखिए क्या प्रूफ कर रहा है वो, इसका मतलब इसमें क्या कह रहा है, कुछ ए बी है और कुछ बी सी है, ठीक है। ये इसके लिए डायग्राम रहेगा, कुछ ए बी है कुछ बी सी। हम देखिए क्या कह रहा है वो आपसे, <coughs> सॉरी, कुछ बी ए है। अब देखिए जब भी इसमें एक मेथड और मैं आपको बता देता हूँ, बड़ा ही अच्छा मेथड है। देखिए इसको क्लियर कर लेते हैं, है ना, ये तो आपकी समझ में आ गया होगा। चलिए मैं फिर से डायग्राम बना देता हूँ, है ना। उसमें क्या रहेगा, आपको जो मैं समझाना चाह रहा हूँ समझ में आ जाएगा। उसने जैसे बोला कुछ ए बी है और कुछ बी सी हैं, ये है। अब मैं आपसे ये कहना चाह रहा था कि जो आपका स्टेटमेंट है आप एरो मेंशन कर लीजिए, कुछ ए बी हैं और कुछ बी सी हैं। इससे आपको ये रहेगा कि आपका सब्जेक्ट क्या था, प्रेडिकेट क्या था, ठीक है। अब देखिए उसने बोला कुछ भी ए है, कुछ भी ए है, इसका मतलब एरो के रिवर्स में जा रहा है तो ऑलवेज क्या होगा, ये ट्रू होगा। अगर कुछ ए बी है तो रिवर्स में क्या बोल सकते हैं, कुछ बी ए होंगे। दूसरा वाला क्या कह रहा है, कुछ सी बी है। अब देखिए एरो के रिवर्स में आ रहा है तो कुछ सी बी ये भी ठीक होगा। अब उसने बोला कुछ सी ए है, अब देखिए ए का सी से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, गलत कर दीजिए। कुछ ए बी है, अब देखिए इसमें क्या हो गया, ये आपका स्टेटमेंट रिपीट हो गया, स्टेटमेंट कंक्लूजन नहीं हो सकता, ये गलत हो जाएगा। फिर कुछ बी सी है, ये आपका स्टेटमेंट रिपीट हो गया, ये नहीं हो सकता, गलत हो जाएगा। आगे उसने बोला सभी बी ए हैं, नहीं बन सकता, कैंसिल। फिर सभी सी बी है, नहीं बन सकता, कैंसिल। और सभी सी ए है, नहीं बन सकता, कैंसिल। ठीक है, तो सम वाले केस में केवल आपका क्या रहेगा, कुछ भी ए है और कुछ सी भी रहेगा। यदि स्टेटमेंट रिपीट हो जाता है तो वो आपका गलत रहेगा। सिलॉक्स का पहला नियम होता है statement never can be conclusion, कथन कभी भी निष्कर्ष नहीं हो सकता। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये तो रहे हमारे दो टाइप, लगभग सभी की समझ में इतना कुछ आ गया होगा। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। ठीक है, चलिए, तो ये रहा आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा है, सभी आम फल हैं, सभी फल मीठे हैं। ठीक है, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करा है मैंने। कुछ मीठे आम हैं और सभी मीठे फल हैं। हर प्रश्न के डायग्राम को बनाने के लिए मैं आपको एक मिनट का समय दूंगा, आपको डायग्राम बनाना है और कंक्लूजन देखने हैं। ठीक है भैया, तो जल्दी से सभी के पास में नोटबुक और पेन होगा, देख लीजिए क्या कह रहा है वो। सभी आम फल हैं, सभी फल मीठे हैं। ठीक है, तो निष्कर्ष रूप में आपको बताना है कि कुछ मीठे आम हैं और दूसरा कह रहा है सभी मीठे फल हैं। वेन डायग्राम मेथड से कभी भी आपका कोई प्रश्न गलत नहीं हो सकता। ठीक है, हाँ, बट शर्त यह है कि आपको ग्राफ ध्यान से बनाना आना चाहिए। देखिए क्या कह रहा है, मैं इसका ग्राफ बना देता हूं। सभी आम फल हैं, तो आम को लिख लेते हैं ए और फल को लिख लेते हैं एफ। आगे उसने बोला सभी फल क्या हैं, मीठे हैं। तो ये हमारा ग्राफ बन गया जैसा कि मैंने आपको बताना सिखाया था। अब कह रहा कुछ मीठे आम हैं, आउटसाइड से इनसाइड आएंगे क्या होगा, सही होगा। और सभी मीठे फल हैं, गलत हो जाएगा क्योंकि आउटसाइड से इनसाइड केवल सम लगेगा। तो आंसर क्या रहेगा, केवल ए रहेगा। इससे सरल मेथड हो सकता है किसी भी प्रश्न को हल करने का? आई थिंक नहीं हो सकता है। आप भी कहेंगे जब ये क्लास कंप्लीट हो जाएगी कि सर हम सिलॉक्स को कितना टफ समझते थे और इससे इजी कोई भी चैप्टर नहीं है। ठीक है, इसका कुछ बुक में आपको ना न्याय निगमन मिल जाएगा, कुछ स्टूडेंट इसे कथन निष्कर्ष के चैप्टर के नाम से जानते हैं। ठीक है भैया, तो लगभग फर्स्ट प्रश्न सभी की समझ में आ गया होगा। चलिए सेकंड प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मैं प्रश्नों के द्वारा ही आपको हर प्रकार का ग्राफ वेन डायग्राम बनाना सिखा दूंगा, ताकि आपका कभी भी कोई क्वेश्चन गलत ही ना हो। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं नेक्स्ट वन। देखिए क्या कह रहा है, बड़ा ही अच्छा प्रश्न है। सभी स्टेट सॉरी स्टेटमेंट, सभी डॉक्टर इंजीनियर हैं, ठीक है, डॉक्टर इंजीनियर बना लीजिए, सभी इंजीनियर मैनेजर हैं बना लीजिए, और सभी मैनेजर ईमानदार हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। यदि सभी मैनेजर ईमानदार होते तो आप सभी ने भी सुना होगा कि एक काफ़ी दर्दनाक घटना हुई, ठीक है, देखो आप भी अपडेट रहते हैं, मुझे भी अपडेट रहना रहता हूँ, ठीक है। एक शमशान में कॉरिडोर में काफ़ी सारे लोग खड़े हुए थे, ठीक है, तभी वो कॉरिडोर गिर गया और लगभग काफ़ी उसमें डेथ कैजुअलिटी हुई। यदि हर व्यक्ति अपना काम ईमानदारी से करे तो कभी भी इस प्रकार की जो दुर्घटनाएं होती हैं वो ना हो, प्राकृतिक आपदा को छोड़कर, जैसे कि भूकंप आ गया, बाढ़ आ गई, ठीक है, उसको भी किसी हद तक मैनेज किया जा सकता है, लेकिन इन इनको कैसे मैनेज कर पाओगे? मतलब उसका उद्घाटन भी नहीं हुआ कॉरिडोर का, कॉरिडोर का उद्घाटन होने से पहले ही वो भूमिगत हो गया, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या कह रहा है। सभी डॉक्टर इंजीनियर हैं भैया। कोशिश मेरी यही रहती है कि क्लास से ही रिलेटेड बात रहे, लेकिन कभी-कभी कोई पॉइंट आ जाता है तो फिर सभी इंजीनियर मैनेजर हैं उसको डिटेल कर देता हूं ताकि लिंक हो जाए तो आपको याद रहेगा। और सभी मैनेजर ईमानदार हैं। आप किसी भी पद पर हो, किसी भी जगह काम कर रहे हो, अपने काम को ईमानदारी से करिए, कभी कोई समस्या नहीं आएगी किसी के लिए ना आपके लिए। चलिए ये इसका ग्राफ बन गया। लगभग सभी ने भैया यही बनाया हुआ। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपको हर क्वेश्चन के लिए लगभग तीस सेकंड, तीस से एक मिनट का टाइम दूं, क्योंकि अभी तक हम पजल पढ़ रहे थे, पजल पढ़ने में टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन मुझे पता है कि ग्राफ बनाने में आपको थर्टी से फोर्टी फाइव सेकंड ही लगाएंगे, ठीक है। तो उतना ही मैं टाइम लेकर चल रहा हूँ ताकि आपको मैं एक एक क्वेश्चन बता चुकूँ अच्छे से। अब देखिए क्या कह रहा है, सभी मैनेजर डॉक्टर हैं। हमने देखा था आउटसाइड से इनसाइड आएंगे तो भैया क्या होगा, सत्य होगा, बिल्कुल सही है। और सभी ईमानदार इंजीनियर हैं, यदि ईमानदार से इंजीनियर की तरफ आते हैं भी सही होगा कि आउटसाइड से इनसाइड आ रहे हैं। आंसर क्या हो जाएगा, पहला तथा दूसरा डी। लास्ट वाले क्वेश्चन में भी आपने ऑप्शन टिक कर लिया होगा, ओनली फर्स्ट मैंने कर दिया था, ठीक है। उसी तरह से आपका क्या हो जाएगा सेकंड वाले में पहला तथा दूसरा। यदि आपके दोनों सत्य हैं तो फर्स्ट और सेकंड को टिक करिए, यदि केवल एक सत्य है तो ए को लगाइए, केवल बी है तो बी को लगाइए, दोनों में से कोई नहीं है तो सी को लगाइए। मैं आपके वेन मैं आपको वेन डायग्राम मेथड से या वाले क्वेश्चन भी कराऊंगा, पॉसिबिलिटी वाले भी कराऊंगा, और आपका एक एक प्रश्न सही भी होगा, ठीक है। बट आपको जो भी रेगुलर क्लास है वो ईमानदारी से, देखिए मैंने क्या बोला, ईमानदारी वर्ड का प्रयोग कराना, हाँ आपकी ऑनेस्टी और ईमानदारी क्या कहलाती है, आप समय से क्लास लें। यदि किसी कारणवश लाइव क्लास में नहीं आ पा रहे हैं तो आप रिकॉर्डेड क्लास देख लीजिए बाद में।
ठीक है। और आपकी एक ईमानदारी ये भी कहलाती है कि सेशन को लाइक एंड शेयर भी करिए। देखिए व्यूज आते हैं थाउजेंड में, लेकिन लाइक्स रह जाते हैं लगभग जस्ट फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो आपकी ईमानदारी, देखिए हर व्यक्ति को ईमानदारी से कार्य करना चाहिए। यदि मैं ईमानदारी से पढ़ा रहा हूं तो आपकी भी ईमानदारी क्या कहती है कि सर की क्लास को प्रमोट करें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भैया। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, देखिए सभी अध्यापक योग्य हैं। देखिए अध्यापक अलग है, योग्य अलग है, और कुछ योग्य नेता हैं और कुछ नेता ईमानदार हैं, ठीक है। तो उसी तरह से आपको देखना है कि कुछ ईमानदार अध्यापक हैं और आगे कुछ नेता अध्यापक हैं, ठीक है भैया। तो लगभग थर्टी से थर्टी से फोर्टी सेकंड का आपको समय देता हूं मैं, जल्दी से इसका ग्राफ ड्रॉ कर लीजिए और कंक्लूजन भी बना लीजिए। चलिए एक मिनट का समय देता हूं, फिर जब मैं इसको बताऊं तो आप मैच करिएगा कि हाँ सर आपने ये बताया बट हमारा मैच नहीं हुआ या हमारा मैच हुआ, ठीक है। और यदि किसी भी विद्यार्थी का कोई भी डाउट है तो वो उसका स्क्रीनशॉट लेकर मेरे को टेलीग्राम पर पोस्ट कर सकता है। यदि कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया या आपको लग रहा है कि सर आपने ये गलत बता दिया है या कोई भी मतभेद है आपका, ठीक है, है ना। कभी कभी होता है कि आपको लगता है कि सर आपने गलत बता दिया है, या हो सकता है कि कभी जैसे कि एक बार कैलकुलेशन के क्वेश्चन में मैंने कैलेंडर का क्वेश्चन पढ़ा रहा था, मैंने डेज के टू के थ्री कर दिए थे, तो आप मेरे को बता सकते हैं क्योंकि लाइव क्लास तो है नहीं, तो आप पॉइंट आउट करें, ठीक है। यदि आपको कभी ऐसा लगता है, वैसे तो मेरी पूरी कोशिश यही रहती है कि आप तक बिल्कुल सही जानकारी किसी भी तथ्य की पहुंचाई जाए, ठीक है। हाँ, यदि फिर भी कोई यदि बात रहती है तो आप मेरे को बता सकते हैं कि सर ये आपने थोड़ा सा बाई मिस्टेक आपने या तो चेंज कर दिया, हमें कॉन्सेप्ट बता दीजिए। तो चलिए देखते हैं क्या करा, सभी अध्यापक योग्य हैं, तो टीचर लिख लें अध्यापक को भैया, सभी टीचर क्या है हमारे योग्य हैं, योग्य को योग्य लिख लेते हैं। कुछ योग्य नेता हैं, ठीक है भैया, कुछ योग्य नेता हैं, एरो बना लीजिए। और कुछ नेता ईमानदार हैं, ये भी अच्छी बात है, ये तो होना ही चाहिए। कुछ नेता नहीं, सभी नेता ईमानदार होने चाहिए। यदि सभी नेता ईमानदार हों तो हमारा देश विश्वगुरु बन जाएगा, ठीक है। चलिए किसी पे प्रश्न चिन्ह लगाने का हमारा हक नहीं है, ठीक है। क्या कह रहे हैं, कुछ ईमानदार अध्यापक। अब देखिए भैया ईमानदार यहाँ पर है, अध्यापक यहाँ पर है, इसका मतलब इसका कोई संबंध नहीं है, है ना। तो पहला वाला तो क्या हो जाएगा भाइयों मेरे मित्रों, पहला वाला हो जाएगा गलत। देखिए वेन डायग्राम की ये बड़ी अच्छी आदत है, कोई भी आपको हिडन चीज नहीं दिखती है, जो आपको डायग्राम में दिख रहा है वो है तो सही है, नहीं है तो गलत है। आगे कह रहा है कुछ नेता अध्यापक है, अब देखिए नेता ये अध्यापक ये कोई संबंध नहीं है, गलत हो गया, ना पहला ना दूसरा। इससे सरल विधि नहीं हो सकती है सिलॉक्स की, ठीक है, न्याय निगमन की, कथन निष्कर्ष की, क्योंकि इस चैप्टर के अनेक नाम हैं, जितने इसके टाइप हैं उतने ही नाम है, सब इसको अपनी अपनी भाषा में बोलते हैं। कुछ बोलते हैं संभावना वाला चैप्टर नहीं कराया सर आपने, कुछ बोलते हैं सर आपने कुछ नहीं वाला चैप्टर नहीं कराया, कुछ कहते हैं सर आपने सभी और कुछ वाला चैप्टर नहीं कराया, कुछ कहते हैं सर आपने कथन निष्कर्ष नहीं कराए, और कुछ कहते हैं सर आपने लॉजिकल रीजनिंग स्टार्ट नहीं करी, और कुछ बोलते हैं सर आपने न्याय निगमन नहीं पढ़ाया। बेटा नाम बहुत है लेकिन करना आपको यही है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कह रहा है। सभी पेन पेपर है, देखिए स्टेटमेंट भरते जा रहे हैं, पहले दो आए फिर तीन आए, अब चार आ गए। कंक्लूजन भी बढ़ते जा रहे हैं, पहले दो थे अब तीन हो गए, ठीक है। मैं धीरे धीरे आपके लेवल को अप करता रहूंगा, ठीक है। देखिए जल्दी से क्या कह रहा है, सभी पेन पेपर हैं, सभी पेपर पेंसिल हैं, सभी पेंसिल स्केल हैं और कुछ कॉपी पेन है। ध्यान से बनाइएगा, हाँ, सभी कॉपी स्केल हैं, कुछ स्केल पेन है और कुछ कॉपी पेंसिल है। देखिए डायग्राम बनाना बड़ा इजी है, जैसे जैसे वो कह रहा है वैसे वैसे अपनी कलम घुमाते रहिए, कुछ करना ही नहीं है। सभी पेन पेपर है। और हाँ देखिए, अब देखिए यहाँ पर तीन चार हो गए, पेन हो गया, पेपर हो गया, पेंसिल हो गया, तो पी पी तो नहीं लिख सकते, तो पेन कर लीजिए, पी एन कर लीजिए, पेपर को पी ए कर लीजिए, पेंसिल को पी सी कर लीजिए, है ना। यदि आपको लगता है कि सिम्बॉलिक वर्ड नहीं बन पा रहे हैं, काफी सारे पा हो गए हैं या सा हो गए हैं या का हो गए हैं, तो उनके फिर दो दो लेटर लिख लीजिए। तो जल्दी से बनाइए, फिर मैं इसको डिटेल करता हूँ भैया। यदि किसी को कोई भी डाउट है भैया, है ना, कोई भी डाउट है किसी भी प्रश्न में, यदि आपको लगता है कि सर हमें समझ में नहीं आया, तो तुरंत आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर क्लास के बाद में मेरे को पोस्ट करिए टेलीग्राम पर, एज सून पॉसिबल होगा मैं रिप्लाई करूंगा। चलिए मैं इसे बना देता हूँ। क्या कह रहा है, सभी पेन पेपर हैं, तो पेन को पी एन लिख लें, सभी पेन पेपर हैं, सभी पेपर पेंसिल हैं, पेंसिल को पी सी लिख लें, सभी पेंसिल स्केल हैं, इसको एस सी लिख लें, एस सी ए एल, और कुछ कॉपी पेन। अब देखिए ध्यान से, कुछ कॉपी पेन है, तो भैया ये डायग्राम ऐसे बनेगा। अगर आपने ये ऐसे नहीं बनाया है, आपने कॉपी को अंदर ही छोड़ दिया है तो गलत है, कॉपी को बाहर लाकर ड्रॉ करना होगा। देखिए मैं बता देता हूं कैसे। यदि आपने श्रीमान इसको ऐसे बनाया है कि कुछ कॉपी पेन है, आपने कॉपी ऐसे बनाई है, है ना, तो इसका मतलब भैया क्या है, फिर ये डायग्राम आपका गलत है। डायग्राम ऐसे बनेगा, कॉपी अंदर नहीं आएगी, कॉपी बाहर, कॉपी को आपको बाहर लाकर ड्रॉप करना होगा। समझ में आ गया? हाँ, डायग्राम यही बनेगा। यदि आपने कोई और मेथड बनाया है डायग्राम तो वो गलत है। उसने ये तो नहीं कहा ना कि सभी कॉपी पेन है, पेपर है, पेंसिल है। देखिए हम डायग्राम में सम का रिलेशन तो अपनी तरफ से बना सकते हैं, लेकिन ऑल का नहीं बना सकते। अब देखिए कॉपी का सम का रिलेशन ऑलरेडी स्केल से हो गया, पेंसिल से हो गया, पेपर से हो गया। समझ में आ गया? तो चलिए देखते हैं क्या करा। सभी कॉपी स्केल हैं, सभी कॉपी स्केल हैं, गलत है, कुछ कॉपी तो हो सकती है, तो पहला वाला तो गलत हो गया। दूसरा वाला कुछ स्केल पेन है, अब देखिए वाली बात ठीक है, यदि बाहर से अंदर आएंगे तो स्केल पेन तो बनेगा, बिल्कुल बनेगा। दूसरा वाला ठीक है। अब कुछ कॉपी पेंसिल, अब देखिए कॉपी का पेंसिल का पार्ट आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तो तीसरा वाला सही है। तो आंसर क्या रहेगा, बी, सेकंड एंड थर्ड रहेगा। समझ में आ गया? यदि कभी भी ऐसा डायग्राम बनता है तो आपको यदि सबसे उसने इनर वाले सब्जेक्ट से किसी और प्रेडिकेट को जोड़ा है तो उसे बाहर लाकर ड्रॉप कर देंगे। यदि आपने उसको अंदर ही ड्रॉप कर दिया, इसका मतलब आपने कॉपी का रिलेशन सभी के साथ ऑल का बना दिया, ऑल का नहीं बना सकते, ठीक है। हाँ।
समझ में आ गया भैया क्वेश्चन नंबर फोर। मेरी कोशिश ये रहेगी कि हर डिफरेंट डायग्राम पर डिफरेंट क्वेश्चन आपको कराया जाए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव जल्दी से। सभी ग्लास प्लेट हैं, सभी प्लेट स्पून हैं, सभी स्पून जग हैं और कुछ घड़ी जग हैं। आगे क्या करा है, सभी घड़ी प्लेट हैं, कुछ घड़ी स्पून हैं और सभी जग ग्लास हैं। जल्दी से एक मिनट का समय है, डायग्राम बना लीजिए, फिर निष्कर्ष देखेंगे इसके। देखिए ऑप्शन लिखा हुआ है, ए का मतलब फर्स्ट तथा सेकंड, बी का मतलब सेकंड तथा थर्ड, डी का मतलब कोई अनुसरण नहीं करता, सी का मतलब सॉरी और डी का मतलब फर्स्ट तथा थर्ड। कोई अनुसरण नहीं करता इसका मतलब होता है नन फॉलोज, कोई भी सही नहीं है, सभी गलत कंक्लूजन है। ठीक है भैया, जल्दी से बनाइए। सभी ग्लास प्लेट हैं, जी पी, अब देखिए ग्लास है जी लिख लो, प्लेट है पी लिख लो, स्पून है एस लिख लो, जग है जी लिख लो, जग को जी लिख लो और घड़ी को जी लिख लो। ठीक है, तो चलिए जल्दी से बनाइए, एक मिनट का समय है कथन और निष्कर्ष के लिए। देखिए पेन और पेपर विद्यार्थी की यही पहचान है, उसके पास हमेशा होनी चाहिए। कब पता नहीं कौन सी बात ज्ञान की मिल जाए लेकिन नोट करने के लिए, क्योंकि रीजन क्या होता है आप सुना हुआ कुछ समय में भूल जाते हैं, लेकिन लिखे हुए की बेनिफिट क्या होता है कि हमें लंबे समय तक याद रहता है, प्रमाणित रहता है। देखिए सर हमारे पास प्रमाण है, ये था, ठीक है। इसीलिए तो कोई भी सरकारी कागजाई होती है तो क्या होती है, लिखित रूप में होती है, वर्बली नहीं होती है। कहीं भी जाए लिखित, लिखित में दो, लिखित में लो। चलिए देख लेते हैं, सभी ग्लास प्लेट हैं, सभी ग्लास प्लेट हैं, सभी प्लेट स्पून हैं, सभी स्पून जग हैं। ध्यान से लिखिएगा, देखिए मैं जग हिंदी में लिख देता हूँ वरना कंफ्यूजन हो जाएगा जी और जे में। और कुछ घड़ी जग है, अब देखिए कुछ घड़ी, तो घड़ी कहाँ पर आएगी हमारी, यहाँ आएगी। ये इसका डायग्राम बनेगा, ये कुछ घड़ी है तो एरो मेंशन कर लो। ठीक है, अंतर समझ में आ गया होगा अंतिम वाले डायग्राम में और इसमें। उसमें यहाँ से डायग्राम बनाया था, ये दिख रहा है आपको मेरा पेन ये वाला, लेकिन इसने यहाँ पर घड़ी को यहाँ पर बनाया, तो इससे हमारा डायग्राम और कंक्लूजन चेंज हो जाएंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या कह रहा है। सभी घड़ी प्लेट में देखिए घड़ी का प्लेट से संबंध है ही नहीं, बिल्कुल गलत हो गया, सभी के कुछ भी नहीं हो सकते। फिर कह रहा है कुछ घड़ी स्पून है, बिल्कुल नहीं हो सकती, घड़ी का स्पून से भी कोई संबंध नहीं है, ये भी गलत है। और सभी जग ग्लास हैं, ये भी गलत है, सभी जग ये रहे और ग्लास कहाँ है, अंदर है, सभी जग ग्लास नहीं हो सकते, कुछ ग्लास हो सकते हैं। तीनों गलत है। आंसर क्या होगा, कोई अनुसरण नहीं करता, ऑप्शन सी। सभी की समझ में आ रहा होगा, जब हमारे प्रश्न सही होते हैं तो हमें बड़ा अच्छा लगता है, अरे सर बड़ा अच्छी बात है, तुम्हारा सही हो गया, हमें उम्मीद ही नहीं थी। देखिए इसी प्रकार से श्लोक के one two three four part, चारों पार्ट रहेंगे। ठीक है भैया, काफी लेंदी को लेंदी को लॉन्ग क्लास है, ठीक है। देखते हैं कितने क्वेश्चन हम अपने समय सीमा के अंदर कर पाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जल्दी देखिए क्या करा है। कुछ डांसर पेंटर हैं और कुछ पेंटर आर्टिस्ट हैं, कुछ आर्टिस्ट डांसर हैं और कुछ पेंटर डांसर हैं।
बनाइए जल्दी से क्वेश्चन नंबर सिक्स, जल्दी से, एक मिनट का समय है ग्राफ के साथ में। ठीक है भैया, जितने भी स्टूडेंट क्लास को देख रहे हैं लाइक एंड शेयर करिए। यदि कोई समस्या है तो टेलीग्राम पर मेरे से बात करिए, Telegram Channel है Unacademy अंडरस्कोर Pankaj Agarwal, ठीक है। और हाँ, आप हमारी विधिवत क्लास चलेंगी टू पी एम और फोर पी एम वाली। कुछ टेक्निकल इशू की वजह से, अदर इशू की वजह से हमारी कल क्लास बाधित रही, ठीक है। लेकिन यदि कभी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है तो मैं आपको इसीलिए कहता हूँ कि टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, ताकि आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो आपको हर क्लास की इन्फॉर्मेशन मिलती है। यदि क्लास नहीं होती है तो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है। वैसे हमारी मंडे टू फ्राइडे या Monday to Saturday class fix रहती है टाइमिंग, ठीक है। चलिए, कुछ डांसर पेंटर हैं, तो कुछ डांसर पेंटर हैं, ठीक है, बना लिए हमने, एरो मेंशन कर लीजिए। और कुछ पेंटर आर्टिस्ट हैं, ये बनेगा भैया। अब कह रहा कुछ आर्टिस्ट डांसर, अब देखिए ए का डी से कोई रिलेशन नहीं है, कोई रिलेशन है क्या, देख के बताइए मेरे को। आर्टिस्ट यहाँ पर है, डांसर यहाँ पर गलत हो गया। कुछ पेंटर डांसर है, ये वाली बात ठीक है, क्योंकि रिवर्स एरो आ गया, तो आंसर क्या रहेगा, केवल सेकंड। वेन डायग्राम की यही अच्छी बात है, जो दिख रहा है वो सही है, जो नहीं दिख रहा है वो गलत है पॉजिटिव केस में। अभी हमारे सभी ये पॉजिटिव केस चल रहे हैं, कोई नेगेटिव केस नहीं आया है, क्योंकि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। अगर मैं डे वन ही आपको positive negative some some not possibility बताऊंगा, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसीलिए सिलेबस को चार दिन में कंप्लीट करेंगे हम, ठीक है भैया। क्वेश्चन नंबर सिक्स सभी के समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन जल्दी से। सभी बैंक कॉलेज हैं, कुछ कॉलेज स्कूल हैं, ये कथन हो गया। निष्कर्ष क्या कह रहा है, कुछ स्कूल बैंक हैं और कुछ बैंक स्कूल हैं। यदि कहीं पर वर्तनी शुद्धि ना हो तो समझ जाइएगा, ठीक है। वैसे तो लगभग सभी शब्द सही लिखे जाते हैं, हाँ, ठीक है। हो सकता है कि आप बोलो अरे सर स्कूल तो ऐसे लिखा ही नहीं जाता है, हो सकता है भैया टाइपिंग में गलत हो गया हो, तो उसके लिए नाराज ना होना, हाँ। लेकिन लगभग हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रहती है। रेयरेस्ट बात है कि टाइप करते समय कुछ गलत की प्रेस हो जाए तो गलत टाइप हो जाए। जल्दी से क्वेश्चन नंबर सेवन, आज की क्लास कंप्लीट होने के बाद में जो भी बुक हो उससे क्वेश्चन लगाइएगा और और संभाले गलत नहीं होंगे। यदि गलत होते हैं या बुक में आपको उसका गलत आंसर मिलता है तो उसका स्क्रीनशॉट लेकर मुझे पोस्ट करिएगा टेलीग्राम पर, ठीक है। चलिए, सभी बैंक कॉलेज हैं, सभी बैंक कॉलेज हैं, रिवर्स बोल दिया वैसे सभी कॉलेज बैंक हैं, है ना। देखो लगभग कॉलेजों में इतनी फीस ली जाती है कि कॉलेज ही बैंक बन गए हैं, सभी बैंक कॉलेज हैं, कॉलेजों ने अपनी अपनी बैंक खोल रखी है। आगे कह रहा कुछ कॉलेज स्कूल हैं, ठीक है। चलिए टॉपिक से नहीं हटते हैं। अब अगर आप कुछ स्कूल बैंक हैं, देखिए स्कूल का बैंक से कोई संबंध है नहीं है, गलत हो गया। कुछ बैंक स्कूल हैं, उसने बोला कुछ स्कूल बैंक है, ये भी गलत है, कुछ बैंक स्कूल है, ये भी गलत है, तो क्या रहेगा, ना पहला ना दूसरा, कोई अनुसरण नहीं करता, ऑप्शन सी आ जाएगा। देखिए बैंक का स्कूल से कोई संबंध ही नहीं है, वेन डायग्राम का यही बेनिफिट है, संबंध नहीं है तुरंत क्रॉस कर दीजिए बिना कुछ सोचे विचारे, ज्यादा सोचना ही नहीं होता है इस मेथड में, ठीक है। हाँ चलिए आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बड़ा ही अच्छा प्रश्न आया है, दिन रात, सभी दिन रात हैं, सभी सोमवार मंगलवार हैं, कुछ सोमवार रात हैं, ठीक है। मैं कोशिश मेरी ये रहेगी कि आपको हर प्रकार का वेन डायग्राम बनाऊं बनवाऊं आपसे एक बार, ताकि आपको पता चले कि सर इस प्रकार से वेन डायग्राम रहेगा तो उसका क्या रिलेशन रहेगा, ठीक है। और सिंपल सी बात है, यदि पॉजिटिव केस है तो वेन डायग्राम में आपको सोचना ही नहीं है, जो दिख रहा है वो सत्य है, जो नहीं दिख रहा है वो गलत होगा हमेशा, ठीक है। पॉसिबिलिटी के बाद में बात करेंगे, पहले सिंपल केस। मेरा मतलब है कि आपको के मन में जो स्लॉक्स को लेकर डर है उसे हटाना, और वो कैसे हटाया जा सकता है, आपको क्वेश्चंस कराकर आपके द्वारा सही क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अच्छा, मैं आप सभी को एक टास्क देता हूं। आज लगभग हम जितने भी क्वेश्चन करते हैं उन सभी में आपके जितने सही गए हों उनका मेरे को टेलीग्राम पर पोस्ट करिएगा। सर मेरे ट्वेल्व में से टेन सही थे, सर मेरे ट्वेल्व में से ट्वेल्व ठीक थे, सर मेरे ट्वेल्व में से थ्री सही थे, सर मेरे ट्वेल्व में से सेवन सही थे, ठीक है। चलिए इतना जरूर करिएगा, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट हैं जो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हैं वो इस काम को जरूर करिएगा, पोस्ट जरूर करिएगा सर मेरे ट्वेल्व में से इतने, और ईमानदारी से, चीटिंग नहीं। मैंने क्वेश्चन कराया था ना, ईमानदारी से कार्य करना चाहिए, आप कोई भी कार्य कर रहे हो। चलिए आगे देखते हैं, सभी दिन रात हैं। आगे कह रहा है सभी सोमवार मंगलवार हैं। देखिए सभी सोमवार मंगलवार का इसमें अभी कोई लिंक नहीं है तो उसको नहीं बनाएंगे। फिर इसने बोला कुछ सोमवार क्या है रात है, अब इसका मतलब तीसरा वाला बनाएंगे, कुछ सोमवार क्या है रात है। आगे फिर उसने बोला था सभी सोमवार क्या है मंगलवार है, तो सभी सोमवार मंगलवार है, फिर ये ऐसे आ जाएगा भैया, ठीक है। यदि कभी आपको ऐसा लगे कि फर्स्ट वाले स्टेटमेंट का सेकंड वाले से लिंक नहीं है तो सेकंड वाले को स्किप कर दीजिए, फिर थर्ड वाला बनाइए। <coughs> सॉरी, मौसम का प्रभाव बदलते हुए मौसम में, ठीक है। तो ये हमारा ग्राफ बन गया। अब देखते हैं क्या कह रहा है निष्कर्ष में। कुछ मंगलवार रात है, अब देखिए मंगलवार रात है, बिल्कुल सही बात है। देखिए रात ये रही और मंगलवार ये रही, इसका मतलब कुछ मंगलवार हमारी रातें हो सकती हैं, तो पहला वाला ठीक है। दूसरा कह रहा कुछ सोमवार दिन है, देखिए सोमवार का दिन से कोई संबंध नहीं है, दिन यहाँ पर है सोमवार यहाँ पर है, दूसरा वाला गलत हो गया, तो आंसर क्या रहेगा, बी रहेगा केवल फर्स्ट। समझ में आ गया ना भैया? इससे इजी मेथड तो नहीं मिला होगा वेन डायग्राम से करने वाला भी। वेन डायग्राम सबसे अच्छा रहता है क्योंकि डायग्राम में जो दिख रहा है वो सत्य है, जो नहीं दिख रहा है वो गलत है पॉजिटिव केस में, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपके चेहरे की हंसी मैं देख पा रहा हूँ सर आपने आज तो कमाल कर दिया, यही कह रहे होंगे अपने मन में कि सर आपने इतने टफ चैप्टर को उतना ईजी बना दिया है। धन्यवाद कहने की आवश्यकता नहीं है, ये मेरा कार्य है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ चुके हैं। इसी प्रकार से सभी सेब लाल हैं और सभी सेब मीठी हैं, ध्यान से बनाइएगा, डायग्राम गलत होने के चांसेस हैं एट्टी परसेंट इसमें, हाँ। और दूसरा कुछ मीठे लाल हैं और कुछ मीठे सेब हैं।
यहाँ पर क्या होगा, सेब दो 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 प्रेडिकेट के लिए कॉमन है, ठीक है। इस डायग्राम को भी आप बना लेंगे, यदि जिनका गलत जाता है वो बाद में देख लीजिएगा कि मैंने इस प्रकार से बनाया था, ठीक है भैया। चलिए देखिए सभी सेब, सेब को हम सेब ही लिख लेते हैं, कंफ्यूजन नहीं रहेगा। सभी सेब क्या है, लाल है, तो ये इस तरह से आ जाएगा। अब फिर उसने बोला सभी सेब मीठे, देखिए सभी सेब मीठे भी हैं, तो ये इस प्रकार से बनेगा। इसका मतलब सेब दो के लिए ऑल में कॉमन है। देखिए सभी सेब लाल भी हो गए और सभी सेब मीठे भी हो गए, इसका ये ग्राफ बनेगा भैया। देखिए कैसे, जैसे कि उसने बोला सभी ए बी हैं और फिर उसने बोल दिया सभी ए सी हैं, ये ग्राफ आ गया ना, इसका मतलब वो इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए क्या कह रहा है, कुछ मीठे लाल हैं, कंक्लूजन में देख लेते हैं। अब देखिए कुछ मीठे लाल है, बिल्कुल ठीक है, ये वाला पार्ट क्या है, मीठे का ही तो है और ये लाल का है, इसका मतलब ये वाली बात तो वो ठीक कह रहा है, हमारे मीठे क्या हो जाएंगे, लाल हो जाएंगे। और कुछ मीठे से मैं ये वाली बात भी ठीक कह रहा है कि अगर मीठे से सेब की तरफ आएंगे तो सम का केस बनेगा, दूसरा वाला भी ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए पहला तथा दूसरा। वेन डायग्राम से सरल सिलॉक्स को करना और कुछ नहीं हो सकता। देखिए ग्राफ बनाना सबको आता है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप सर बोले अरे सर हमने हमको तो वेन डायग्राम बनाना ही नहीं आता। वेन डायग्राम कुछ नहीं है, ये तो पता होगा कि यदि ये संपूर्ण गोला है तो ये ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका मतलब ये पूरा गोला किसके पास है, ए के पास है। यदि इसमें से हमने इस तरह से बना दिया, आप बोलेंगे सर ए का कुछ, ए का कुछ पार्ट भी नहीं ले लिया, तो इसका मतलब कुछ ए भी हो गया, ठीक है भैया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं इसी में। देखिए क्वेश्चन टेन आपका आई थिंक सेम रिपीट हो गया, तो सभी सेब लाल है, सभी सेब मीठे हैं, इसे स्किप करते हैं, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं, बाई मिस्टेक वो सेम स्लाइड पोस्ट हो गई है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिए, जल्दी से क्या करा, सभी कंप्यूटर मॉनिटर हैं, कुछ मॉनिटर माउस हैं, सभी माउस ऑप्टिकल हैं। देखिए कंप्यूटर का भी ज्ञान आ गया, ज्ञान आना चाहिए आपको, है ना। हाँ देखिए वर्तमान समय में कंप्यूटर, लेकिन कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर कुछ नहीं है, यदि आपके हाथ में फोन है तो वो आप कंप्यूटर की आपकी मतलब नॉलेज है। फोन को ऑपरेट कर रहे हैं आप, कंप्यूटर को भी ऑपरेट कर लेंगे। फोन में तो आपको क्या रहता है कि एडिशनल माउस मिल गया, कीबोर्ड मिल गया, और सॉरी कंप्यूटर में क्या आपको एडिशनल माउस मिलेगा और कीबोर्ड मिलेगा। फोन में सब कुछ आपके सामने है, कीबोर्ड भी सामने है और माउस का काम करता है आपका थंब, अंगूठा, इधर उधर लेफ्ट राइट करते हैं ना, वही है, और कुछ नहीं है। कंप्यूटर कुछ भी ऐसा नहीं है जिनको कंप्यूटर नहीं आता है ऐसा मत सोचो अरे सर कंप्यूटर का है, कंप्यूटर बहुत ईजी है, ठीक है। देखिए कंप्यूटर को ये कम्प्यूटर लिख गया है तो कोई बात नहीं है, इसे कंप्यूटर लिख लीजिए बेटा, है ना।
देखिए जैसा कि मैं आपसे स्टार्टिंग में कह रहा था वही बात निकल के आई। कंप्यूटर को उसने कम्प्यूटर का हिंदी में इस तरह से रहेगा, ठीक है। इंग्लिश हो सकता है कि आपको अजीब लग रहा है इसलिए मैंने इंग्लिश में लिख दिया है कंप्यूटर, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है, सभी कंप्यूटर मॉनिटर हैं, सभी कंप्यूटर मॉनिटर हैं, ठीक है। ये आ गया। देखिए ग्राफ में नीचे बना लेता हूँ, हो सकता है कि वहां पर मेरी इमेज आ रही हो। सभी कंप्यूटर क्या है, मॉनिटर हैं। कुछ मॉनिटर माउस है, ध्यान से। अब देखिए मॉनिटर माउस है तो इसको माउस पूरा लिख लीजिए, और सभी माउस क्या है, ऑप्टिकल। अब सभी माउस ऑप्टिकल है तो इस तरह से ले लीजिए, ये आ गया ऑप्टिकल, ऑप्टिकल का ओ लिख दिया, ठीक है भैया। ये तो हमारा ग्राफ बन गया। इसके बाद में क्या कह रहा है, कुछ ऑप्टिकल कंप्यूटर, देखिए ओ का सी से कोई रिलेशन है नहीं है, तुरंत गलत कर दीजिए, नहीं है ना, गलत हो गया। आगे कह रहा है कुछ माउस कंप्यूटर है, माउस ये रहा कंप्यूटर अंदर है, ये भी नहीं होगा, क्या हो जाएगा, कोई अनुसरण नहीं करता, option C. Venn diagram method से यदि आप किसी भी प्रश्न को बनाते हैं तो उससे इजी कुछ नहीं होगा भैया मित्रों। रीजन, आपके सामने जो है वही सत्य है, जो नहीं है वो गलत है। ऐसा नहीं है कि आप बोलें सर भगवान हमारे सामने नहीं है तो भगवान सत्य नहीं, बिल्कुल सत्य है, क्वेश्चन की बात हो रही है, ठीक है, बिल्कुल धार्मिक नहीं हो जाइए, क्वेश्चन से संबंधित बात कर रहे हैं। सर आप तो बोलोगे इसका मतलब ये तो सब गलत है, भगवान सत्य है, हमें आप बोलेंगे अरे सर जो आप तो ये कह रहे हो कि जो दिखता है वो सत्य है, जो नहीं दिख रहा है वो सत्य है, तो इसका मतलब भगवान दिखते नहीं है सत्य होगा। नहीं भैया, धार्मिक बातों की बात नहीं कर रहे हैं, केवल प्रश्न से रिलेटेड बात कर रहे हैं। ग्राफ में जो दिखाई देगा वो सत्य है, जो नहीं दिखाई देगा वो गलत है, यदि पॉजिटिव केस है तो। चलिए ठीक है, नेक्स्ट वन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए यहाँ क्वेश्चन नंबर रिपीट हो गया है आपका, ट्वेल्व है ये, हाँ ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। देखिए पढ़िए क्या कह रहा है, सभी मोती महल हैं, कुछ महल घर हैं और कुछ घर मंदिर हैं। लगभग सभी घर मंदिर होते हैं, यहाँ पर स्टेटमेंट प्रश्न के अनुसार लिखा हुआ है, है ना भैया। सभी घर मंदिर होते हैं, हर घर में एक मंदिर होता है, हर घर में एक उनके मंदिर का मतलब, देखिए मंदिर का मतलब चलिए छोड़िए, ज़्यादा उस विवाद में नहीं जाते हैं। मंदिर का मतलब क्या है, जहाँ पर आप अपने इष्ट को याद कर रहे हैं वो आपके लिए मंदिर कहलाता है। हिंदी में उसे मंदिर कहते हैं, है ना। अब अलग अलग धर्म में उसे अलग अलग नाम दे दिया गया है, लेकिन सिंपल सी बात है, मंदिर हो मस्जिद हो, सबका मतलब क्या है, जहाँ पर अपने इष्ट भगवान को याद कर रहे हैं वो पूजा का स्थल कहलाता है, ठीक है। चलिए सभी मोती महल हैं। अब देखिए यहाँ मैं लिख देता हूँ सभी मोती महल हैं, जहां पर आप अपने इष्ट को याद कर रहे हैं वो आपके लिए मंदिर बन जाता है, ठीक है। चलिए कुछ महल घर हैं और कुछ घर मंदिर हैं। अब देखिए कुछ घर मंदिर हैं तो इस तरह से आ जाएगा।
ठीक है, ये बन गया ग्राफ। इसमें किसी को कोई समस्या नहीं होगी, बड़ा ही साधारण है। अब कुछ मंदिर महल है, देखिए मंदिर का महल से कोई संबंध नहीं है, गलत हो जाएगा पहला वाला। दूसरा वाला कह रहा है सभी महल मोती है, महल एरे मोती रे, कुछ महल तो मोती हो सकते हैं लेकिन सभी महल मोती नहीं हो सकते, दूसरा वाला भी गलत है। तो भैया आंसर क्या रहेगा, सी, कोई अनुसरण नहीं करता। भैया लगभग सभी की समझ में आ गया होगा। प्रश्न संख्या बारह है ना। आज के जो हमने टाइप देखे, टाइप वन और टाइप टू, इससे आप सम और ऑल वाले केस बना लेंगे, ठीक है, ठीक है। तो आज हमने, मैं यहाँ लिख देता हूँ नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड पर, आज हमने टाइप वन और टाइप टू मतलब सभी तथा कुछ, इनसे मतलब ऑल और सम, इनसे रिलेटेड हमने प्रकार के क्वेश्चन करे हैं और लगभग सभी की समझ में आया होगा, ठीक है। जो मैंने आपसे कहा था उसको याद रखिएगा। जितने भी क्वेश्चन आपके आज ट्वेल्व में से सही गए हो, ट्वेल्व थर्टीन जो भी थे मार्क कर लीजिएगा। आई थिंक ट्वेल्व क्वेश्चन थे, क्वेश्चन रिपीटेड था तो उसको स्किप करके ट्वेल्व की आप नंबरिंग से करिएगा। आपके ट्वेल्व में से ट्वेल्व ठीक हो तो आप ट्वेल्व एंड ट्वेल्व लिख के सेंड करिएगा, ताकि मुझे भी पता पड़े कि जितने स्टूडेंट्स हमें पढ़ रहे हैं, हमसे जुड़े हुए हैं, कि उनकी कितनी एक्यूरेसी आई है, ठीक है भैया। तो आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। बाकी आपसे कल प्रातः नौ बजे मुलाकात होगी। आज हमारी टू पी एम और फोर पी एम क्लास रहेगी, उसको आप जरूर ज्वाइन करिएगा, ठीक है भैया। और यदि किसी का कोई डाउट रह गया है या रह रहा है या है, मेरे को टेलीग्राम पर पोस्ट करिएगा, मैं आपके डाउट को सॉल्व करूंगा, ठीक है। और देखिए यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं कराया तो जल्दी से ज्वाइन करें, वो है Unacademy अंडरस्कोर Pankaj Agarwal, ठीक है। यदि आपको Unacademy में कहीं भी कोड अप्लाई करना है तो आप अप्लाई करेंगे PA01, इससे आपको टेन परसेंट तो डिस्काउंट मिलेगा ही, साथ में आपको हर जगह एक्सेस भी मिलेगा। यदि कहीं भी एनरोल कर रहे हैं तो PA01, Subscription ले रहे हैं तो PA01। और यदि आपने अभी तक प्लस या आइकॉनिक में Subscription नहीं लिया है भैया, तो जल्दी से प्लस या आइकॉनिक में Subscription ले लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि नो सिलेक्शन विदाउट Subscription. यदि आप Subscription नहीं ले रहे हैं तो आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं थोड़ा सा पीछे चल रहा है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। बाकी आपसे जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए।